जय श्री राम। आज हम बात करेंगे कि मंगल अष्टम भाव में कैसे फल देगा। अभी तक हमने बात की है पहले भाव से लेकर सातवें भाव तक सभी स्थितियों में मंगल कैसे फल देंगे, उसको आप लोगों ने अपनी कुंडलियों में देखा भी, आप लोगों के कमेंट भी देखे हैं मैंने। आज हम बात करेंगे अष्टम भाव के अंदर जब मंगल बैठा हो तो सभी परिस्थितियों में कैसे फल देगा। सभी परिस्थिति उच्च है, नीच है, मित्र है, शत्रु राशि में है, अस्त है, वक्री है, वो सब कुछ इस वीडियो में हम कवर करने की कोशिश करेंगे। इसलिए वीडियो में अंत तक बने रहिए, जिससे आपका कोई मन में सवाल चल रहा हो कि मेरा अष्टम में मंगल है तो वो कैसा फल देगा, और आपको उसका जवाब अगर वीडियो में नहीं भी मिला है तो आप मुझे कमेंट में लिख सकते हैं, मैं उसका जवाब देने की आपको पूरी कोशिश करूंगा। आइए शुरुआत करते हैं कि लगन कुंडली के अष्टम भाव में मंगल बैठे तो क्या, यानी पहला प्लेनेट मंगल, दूसरा आठवां घर, यानी एक घर है, उस घर के अंदर एक व्यक्ति है जिसका नाम मंगल है, उस घर का अपना एक वातावरण है, उस व्यक्ति का अपना एक स्वभाव है। अब ये देखते हैं कि वो वातावरण और वो स्वभाव आपस में मिल गए तो सब बहुत अच्छा, और वो वातावरण और वो स्वभाव आपस में नहीं मिले तो प्रॉब्लम होती है। अब किन परिस्थितियों में वो प्रॉब्लम है और किन परिस्थितियों में वो बेहतर है, उसी का हम विस्तार से चर्चा करेंगे। सबसे पहले अष्टम भाव को हम आयु का भाव कहते हैं। आयु और मृत्यु दोनों ही भाव अष्टम भाव से आते हैं। अड़चन, दुविधा, परेशानियां, रुकावट, अचानक से मिलने वाला लाभ या अचानक से मिलने वाली हानि अष्टम भाव से देखी जाती है। पैतृक संपत्ति भी अष्टम भाव से देखते हैं। ससुराल पक्ष का भी विचार अष्टम भाव से किया जाता है, क्योंकि सप्तम से दूसरा होने के कारण इसे पत्नी का कुटुंब कहा जाता है। तो वहीं अचानक से मिलने वाली सफलता, पैसों का रुकना, पैसों का फंसना, आध्यात्म, योगा, प्राणायाम, समाधि, रिसर्च, ये सब आठवें घर के प्रतीक हैं। अब उसके अंदर प्लेनेट जा रहा है मंगल। मंगल कौन है? एनर्जी का ग्रह। अब आठवें घर के अंदर एनर्जी कारक ग्रह चला गया, ठीक है, यानी अब आपकी सारी एनर्जी कहाँ लग रही है? एट्थ हाउस में। सामान्य तौर पर देखें कि मंगल अगर कुंडली के आठवें घर में बैठ गया, एनर्जी का ग्रह है, और अष्टम भाव क्या है? अड़चन, दुविधा, परेशानी, गलतियां, आपकी खुद की गलतियां, क्योंकि ये लगन से आठवां है। किसी भी भाव से उसका आठवां घर उस भाव के अंदर प्रॉब्लम जब देता है जब आप उस भाव से संबंधित खुद ही प्रॉब्लम करते हैं। अगर हम पंचम भाव को देखें तो वो दसवें से आठवां है कि आपकी बुद्धि में ही गलत निर्णय लिए गए हैं, तभी आपकी प्रोफेशनल लाइफ में लॉस हुआ है। ऐसे ही ये लगन से अष्टम है, और जब एनर्जी वहाँ चली जाती है तो ऐसे लोगों को कहा जाता है कि भैया अपनी एनर्जी को पहचानो और अपनी एनर्जी को राइट डायरेक्शन में लगाना शुरू करो, क्योंकि मंगल क्या है? हिम्मत, जोश, साहस का कारक है। ये जिद्दी भी है, आठवें घर में बैठा हुआ है। आप किसी ऐसे लोगों में, बहुत लोग ऐसे होते हैं, इनको कितना भी समझा लो लेकिन उनको वो बात समझ में नहीं आती। वो जो डायरेक्शन अपने आप सेलेक्ट करते हैं उसी राह पे वो चलते हैं। ऐसी स्थिति में मंगल अगर शुभ अवस्था में है, जैसे अपनी राशियों में बैठ गया हो, शुभ ग्रहों के साथ हो, शुभ ग्रह की राशि में हो तो तो बेहतर है। लेकिन इसके विपरीत अगर मंगल यहाँ अष्टम भाव में है, शत्रु की राशि में पहुंच गया, नीच का हो जाए, अशुभ ग्रहों से दृष्ट हो या उनके साथ हो, तो क्या होता है, व्यक्ति जीवन में किसी की सुनता ही नहीं है, अपनी एनर्जी को बिना वजह बिना वजह के कार्यों में लगाता है। उसको अपनी एनर्जी तो लगानी है अपने काम में, नौकरी में, व्यापार में या शिक्षा में। कहाँ लगा रहा है? यार दोस्तों के साथ घूमने में, लोगों से बिना वजह बहस करने में, लड़ने झगड़ने में। सुबह निकल जाता, शाम तक कुछ पता नहीं है, खाने के समय पे आए, किसी की सुनी नहीं, अपनी चलाई, महाराजाओं की तरह घर में लेटे रहते हैं, काम करते नहीं है क्योंकि घर वालों की से उनकी बनती नहीं है, किसी को वो कुछ भी बोल देते हैं जब मंगल यहाँ पे खराब हो जाता है। तो एट्थ हाउस, जिसको हम आयु का भाव कहते हैं। अब अष्टम भाव के अंदर हमने एक कारकत्व लिया है आयु और मृत्यु, के आयु देने वाला भी ग्रह यही है, आठवां भाव। कहा जाता है कि मंगल अष्टम में अपनी राशि में हो, शुभ ग्रहों के साथ हो या शुभ ग्रहों से दृष्ट हो तो वो अच्छी आयु देने में सक्षम है। और मंगल अगर अष्टम भाव में नीच का हो, राहु केतु अक्षस पर हो, अशुभ ग्रह की राशि में हो कि अशुभ ग्रह से दृष्ट हो, तो ऐसे लोगों की जो मृत्यु होती है वो किसी रोड एक्सीडेंट में होती है, छत से गिर जाते हैं, जलने से हो जाती है, या किसी प्रकार का कोई भयानक बीमारी से हो जाती है। अधिकतर ये देखा जाता है क्योंकि मंगल क्या है, गोली, बम कांड या एक्सीडेंट हो जाना, छत से गिर जाना, अग्नि से जल जाना, करंट से मर जाना, ये सब कुछ देखा जाता है अष्टम भाव से कि अष्टम में ये ग्रह अगर बहुत पीड़ित है तो आपको वो उसी प्रकार की मृत्यु देगा, जिसको हम कहते हैं टाइप्स ऑफ डेथ। कैसे होगी इसकी मृत्यु? अगर वो यहाँ पे मंगल छठे घर के स्वामी के साथ है तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं आयु में अगर प्रॉब्लम आ रही है या व्यक्ति की मृत्यु हो रही है तो उसका रीज़न जो बनेगा वो उसकी हेल्थ बनेगी कि भैया जैसे जैसे वृद्ध होता चला जाएगा वैसे वैसे उसकी आयु कम होती चली जाएगी, या कह सकते हैं उसको बीमारी बढ़ती चली जाएगी, और वो अंत में उसका जो अंत होगा वो बीमारी से ही अंत हो जाएगा। आप इसको ऐसे समझ सकते हैं। Eighth house अगर हम देखें तो अष्टम भाव को बहुत अच्छा नहीं कहा गया, तो वहीं अष्टम भाव में बैठे हुए जो ग्रह होते हैं उन्हें छिद्र ग्रह बोलते हैं। मोटे तौर पे कहें तो छिद्र ग्रह बहुत अच्छे नहीं होते। ऐसा ग्रह अपनी दशा अंतर्दशा में आएगा, प्रॉब्लम क्रिएट करता है। बहुत अच्छी अवस्था में है तो प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगा, लेकिन बहुत अच्छी अवस्था में नहीं है, खराब है, पीड़ित है, तो छिद्र ग्रह अपनी दशा में नुकसान करते हैं। या कह लीजिए कि व्यक्ति का स्ट्रगल बढ़ जाता है कि जी मेरी मंगल की दशा जिस दिन से शुरू हुई है उस दिन से स्ट्रगल है, क्योंकि ये काल पुरुष की कुंडली का लग्नेश कहलाता है मंगल। इसलिए ऐसा मंगल जीवन में अगर शुभ है तो तो आपके लिए कोई दिक्कत नहीं है, अशुभ है तो ऐसे लोग जीवन पर्यंत बिना वजह के कार्यों में अपनी एनर्जी को वेस्ट करते हैं और फिर बाद में उनको पछताना पड़ता है कि मैंने सही समय पर ये क्यों नहीं किया, मैं सही समय पर अपना काम कर लेता। माँ बाप कहते रह जाएंगे पढ़ ले बेटा पढ़ ले, नहीं पढ़ेगा। नौकरी में डिस्टरबेंस है, नौकरी स्थिर नहीं रहती, किसी को कुछ भी बोल के आ जाते हैं, नौकरी वाला आपको आपके व्यवहार से ही बाहर निकाल देता है। या बिजनेस करते हैं तो लोग बाग आपसे एक दो बार बिजनेस कर लेते हैं, उसके बाद कहते हैं कि भाई ये व्यक्ति बिजनेस के लायक नहीं है, क्योंकि उसके पास पेशेंस नहीं है, इसको बिजनेस करने की अकल नहीं है। तो एट्थ हाउस में मंगल शुभ भी है अशुभ भी है, डिपेंड करता है आपका मंगल कैसा है। लेकिन आठवें घर के कारकत्व क्या हैं और मंगल के क्या कारकत्व हैं, वो कैसे मिलते हैं यहाँ, वो एक मोटे तौर पे अभी तक मैंने आपको समझाया। अब इसकी अलग अलग अवस्थाएं हैं, उनसे भी मैं आपको समझाता हूँ। जैसे मंगल अगर अष्टम में वक्री हो, और ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि अगर छः आठ बारह में वक्री प्लेनेट बैठे उसकी दशा आए तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि व्यक्ति को रोग ना हो। अगर मंगल यहाँ पे बहुत शुभ प्रभाव में है तो रोग से बच जाएगा, और अगर वो छठे घर के स्वामी से संबंध है, अशुभ ग्रहों से प्रभावित है, तो ऐसे लोगों को पहले रोग होता है, रोग के बाद उनको सर्जरीज का सामना करना पड़ता है। बहुत बार पेट से संबंधित रोग, आंतों से संबंधित सर्जरी करना, या पाइल्स के रोग, भगंदर के रोग, फिशर के रोग भी ऐसा ही प्लेनेट देता है। मंगल क्योंकि वक्री है और वक्री प्लेनेट शक्त होता है, लेकिन वो शक्तिशाली हुआ कहाँ है? आठवें घर में। अगर यहाँ पे ये उच्च का है और स्वराशि का है तो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ना उच्च है ना स्वराशि का है, शत्रु की राशि में है, छठे से संबंध है, अशुभ ग्रहों का प्रभाव है, राहु केतु अक्ष है, तो ऐसा मंगल की दशा आपको बहुत शारीरिक कष्ट देने में सक्षम है। ये आपको शारीरिक, मानसिक और आर्थिक तीनों रूप से हिला देगी। मंगल अगर यहाँ अस्त हो जाए तो अच्छा होता है, क्योंकि आठवें घर में वो बुरा करना चाह रहा है, लेकिन अस्त होने के कारण वो बुरा नहीं कर पा रहा है।
बिना वजह की एनर्जी लगाना बंद कर देता है। तो लेकिन बहुत बार क्या होता है, मंगल यहाँ जाके अस्त हो तो कहते हैं उस व्यक्ति को जगाना पड़ता है, उसको बार बार में जगाना पड़ता है, उसको दिखाना पड़ता है कि भाई तुम्हारे अंदर इतना सामर्थ्य है, इस सामर्थ्य का इस्तेमाल कर लो तभी तुम्हारा ये मंगल उठेगा। क्योंकि अगर यहाँ पर ये अस्त हो गया तो तो खराब है ही है। खराब इस उस फॉर्म में है कि अगर मान लीजिए स्वराशि और उच्च का होके अस्त हो गया तो क्या हुआ, नुकसान हो गया, क्योंकि मंगल वहां बली था लेकिन उसको अस्त कर दिया सूर्य ने। लेकिन अगर ये मंगल यहाँ खराब स्थितियों में है, पीड़ित है और वो सूर्य से अस्त हो तो वो उतना खराब नहीं कर पाएगा जितना उसको खराब करने की स्थितियां दिखती हैं। तो वो दोनों चीज़ें यहाँ चेक करनी पड़ती हैं। अब हम देखते हैं कि भाई बहुत बार क्या होता है, लोगों की कुंडली में मंगल वक्री भी और अस्त भी है, तो क्या है फिफ्टी फिफ्टी रिजल्ट है। वक्री कुछ अच्छा करना चाह रहा है, अस्त उसे करना दे नहीं रहा। इस पर निर्भर करेगा कि वो किस ग्रह की राशि में है और उस पर किन ग्रहों का साथ है या प्रभाव है। मान लीजिए किसी का साथ है अशुभ ग्रहों का तो खराब स्थिति बन जाएगी। अगर शुभ ग्रहों का प्रभाव है, शुभ ग्रहों की राशि में है तो ये आपको कहीं ना कहीं बख्श देगा। लेकिन प्लेनेट अगर मंगल बैठा है, वक्री भी है, अस्त भी है, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो जाएगा। अशुभ ग्रहों का प्रभाव होगा तो ज़्यादा परेशान कर देगा। मंगल अगर यहाँ स्वराशि का हो तो क्या देगा? देखिए पहली बात ये अग्नि तत्व की राशि में कन्या लगन के लिए ये योग बनता है कि कन्या लगन के लिए मंगल शत्रु है, लेकिन शत्रु क्या है, अपने शत्रु को डिपार्टमेंट मिल गया आठवें घर का और वो अपनी ही राशि में हो गया। वो कहता है जी मैं आपको अच्छी आयु दूंगा, अच्छी ससुराल दूंगा, पैतृक संपत्ति दिलाऊंगा, हिम्मत दूंगा, जोश दूंगा, साहस दूंगा, अपनी दशा आने पर आपको सडन गेन दूंगा। क्योंकि मंगल का संबंध यहाँ से दृष्टि से देखें तो लाभ स्थान और दूसरे स्थान पे है, तो कहते हैं अचानक से लाभ दूंगा। इसके विपरीत अगर ये मंगल यहाँ पीड़ित है, पीड़ित मतलब अस्त हो जाए, वक्री भी हो जाए, अशुभ ग्रहों के साथ या उससे दृष्ट हो, छः आठ बारह का संबंध हो, तो क्या होगा, ससुराल पक्ष से सम्मान नहीं मिलेगा, पैतृक संपत्ति में लड़ाई झगड़े झंझट होंगे, छोटे भाई बहन से संबंध खराब होंगे, छोटे भाई बहन को कष्ट होगा, यात्राओं के अंदर असफलता, यात्राओं के अंदर नुकसान या किसी प्रकार का चोट, एक्सीडेंट देने में ये कॉम्बिनेशन सक्षम होगा। फिर ये छिद्र ग्रह की तरह काम करेगा, फिर ये आपको बहुत प्रॉब्लम देगा। तो निर्भर करता है कि कैसा मंगल है। अब यही मंगल बैठा है आठवें घर में, इसको दोनों तरीके से देखो, अष्टमेश अष्टम में है, लग्नेश अष्टम में है।
अब लगन का मालिक अपने से आठवें में गया हुआ है, यानी जीवन में संघर्ष देगा। लेकिन अष्टम का मालिक अष्टम में है तो नियम वही है। अगर ये शुभ ग्रह शुभ है, शुभ का मतलब इसके साथ या तो कोई शुभ ग्रह बैठ गया, या शुभ ग्रह इसको देख रहा है, या इसके साथ कोई ग्रह नहीं है ना इसको कोई देख रहा है, तो ये बली है। और आठवां घर बली है तो आयु बहुत अच्छी, स्वास्थ्य अच्छा, जीवन में अपने बल पे कुछ करने की क्षमता अच्छी, पैतृक संपत्ति अच्छी, ससुराल पक्ष से भी धन मिल जाता है, पत्नी भी धन लेकर आती है। अष्टम भाव को हम समाधि भाव कहते हैं। आठवां घर जल तत्व, जहाँ जल तत्व राशि के अंदर है, क्या होते हैं चार आठ बारह जल तत्व राशियाँ, चार आठ बारह मोक्ष त्रिकोण राशियाँ। जितना ज़्यादा शुभ प्रभाव, अगर बृहस्पति का प्रभाव इस पर है तो व्यक्ति आध्यात्म की तरफ बहुत खिंच जाता है। योगा में, प्राणायाम में, आध्यात्म में, शोध के कार्यों में, रिसर्च के कार्यों में, उसको पढ़ना, शोध करना, प्राचीन ग्रंथों के बारे में देखना, उन ऐसी जगहों पे घूमना, ट्रैवलिंग करना उसको बहुत पसंद है। वो इन चीज़ों में बहुत इंटरेस्ट जगाता है। अगर यहाँ पे मंगल अशुभ प्रभाव में है तो ये व्यक्ति की विपरीत स्थिति है, उसका तंत्र की तरफ ध्यान चला जाता है। फिर वो जो भी विद्या सीखता है उसका मिसयूज करने की कोशिश करता है कि मैं कैसे लोगों को वश में कर लूँ। बहुत बार गलत क्षेत्र से पैसा कमाना, गलत कार्यों से पैसा कमाना, घूस लेना, रिश्वत आदि लेना भी यहीं से देखा जाता है। तो दोनों तरीके के इफेक्ट हैं कि प्लस भी और माइनस भी है। अगर ये लग्नेश होकर आठवें घर में पीड़ित है तो आपको जीवन में बहुत स्ट्रगल देगा, आपका सम्मान नहीं होगा कहीं भी, आप सम्मान के लिए तरसेंगे। नीच का हो जाए तो क्या होगा? नीच का हो जाएगा तो आप समझिए मंगल यहाँ का मालिक भी है, यहाँ पर बैठ गया। पंचम भाव क्या है? शिक्षा, विद्या, बुद्धि। मैंने अभी भी आपको बताया था कि दसवें घर से आठवां है ये, और ये लगन से आठवां है। यानी ऐसे लोग जीवन में अपनी ही गलतियों से अपने नुकसान करते रहते हैं। अपनी गलती से शिक्षा का नुकसान, अपनी विद्या बुद्धि से कार्य क्षेत्र के अंदर नुकसान, किसी की सुनते नहीं है, क्योंकि एक तो मंगल हो गया, ऊपर से नीच का हो गया। वो सोचते हैं मैं जो कर रहा हूँ वही ठीक है, मैं ही सबसे अच्छा हूँ, मुझे ही अकल है, बाकी किसी को कुछ पता ही नहीं है। लेकिन उसको क्या पता कि वो अपनी बुद्धियों से अपना नुकसान कर रहा है, जीवन के सारे निर्णयों से नुकसान कर रहा है। लोग बाग समझाएंगे भाई ये मत करो, गलत है, उसी शिक्षा को करेगा। ये निर्णय मत लो, उसी काम को करेगा। शॉर्टकट्स अपनाएगा, जुए इसमें, सट्टे में, लॉटरी में, शेयर मार्केट में पैसा लगाने की आदत हो जाएगी, फिर उसमें लॉस कर लेगा, फिर अपना नुकसान कर लेगा। ये स्थिति आती है अपनी वजह से एजुकेशन खराब करना। ऐसे लोगों को संतान के सुख में भी बहुत प्रॉब्लम आती है, यानी संतान प्राप्त करने में डिले। बहुत बार क्या हुआ, मंगल है आठवें घर में है, मंगल दोष बना रहा है, नीच का प्लेनेट हो गया, तो इसका सीधा सीधा सा मतलब है कि अष्टम भाव में नीच का मंगल मांगल्य जीवन को ध्वस्त करता है।
ये ससुराल पक्ष का भाव है ना, ससुराल पक्ष भी तो जब ही बनेगा जब शादी होगी। जब वो शादी नहीं होने दे रहा तो ससुराल पक्ष किस बात का? वो मांगल्य जीवन है, वो पत्नी को ही नहीं आने दे रहा। उसके पीछे रीज़न आप खुद हैं। क्या आपके पास जीवन में अपॉर्चुनिटी आ रही है, भैया सही समय चल रहा है, उम्र अच्छी हो रही है, शादी कर लो, करता ही नहीं है, पता नहीं कौन सी दुनिया में रहता है। फिर उम्र हो जाती है, फिर शादी ढूंढने चलता है, फिर शादी नहीं होती है। तो भैया वही चीज़ है, पहले शादी नहीं हो रही तो संतान भी डिले हो गई, और अपनी गलतियों से ये काम करते रहे तो कुंवारे भी रह जाओगे, ऐसा भी सही से दिखता है। आठवां घर का मंगल नीच का हो और उस पर अशुभ प्रभाव हो तो ऐसे व्यक्तियों के लिए एक शास्त्र कहता है कि भैया आपको ड्राइविंग सेफली करनी चाहिए, रिस्क नहीं लेने चाहिए, नहीं तो आपको रिस्क ऐसा भी लग जा, लग जाएगा कि आपको कोई चोट लग जाएगी हैवी, और वो फिर बहुत लंबे समय तक ठीक नहीं होगी। तो उसका भी आपको ध्यान रखना है। अब कुछ लोग कहेंगे जी बारहवें घर का मालिक होकर आठवें घर में विपरीत राजयोग बनाता है। मैं भी कहता हूँ जी विपरीत राजयोग बनाता है। क्या करेगा आठवें का मालिक बारहवें में? विदेश चले जाओगे, ठीक है, विदेश चले जाओगे, विदेश में जाना शुरू कर दोगे, लेकिन वहां पर भी जाके मंगल तो नीच का ही है, स्ट्रगल बढ़ जाएगा। ये विपरीत राजयोग है। इस पर जितने शुभ ग्रहों का प्रभाव उतना विपरीत राजयोग भंग, और जितने अशुभ ग्रहों का प्रभाव उतना विपरीत राजयोग अच्छा। लेकिन अंततः मंगल तो नीच का है, ये तो मानना ही पड़ेगा। और मंगल नीच का है तो क्या है, एनर्जी गलत जगह लग रही है, हिम्मत जोश साहस पूरा है, एनर्जी बिना वजह दूसरी जगहों पे लग रही है और लगाए जा रहे हैं। ये नहीं पता लग रहा है कि जीवन का टारगेट क्या है। पढ़ रहे हैं तो पढ़ते ही चले जा रहे हैं, और पढ़ना है जी और पढ़ना है, अभी तो मैं पढ़ाई कर रहा हूँ, अभी तो मैं शादी करूँगा नहीं। भैया तुमने अपनी पूरे जीवन को बर्बाद कर लिया, अब तो कर लो। तो ये मंगल है, ये प्रॉब्लम देता है, और इस पर रीज़न सिर्फ एक ही आती है, आपके डिसीजंस। यहाँ कहते हैं कि आपकी बुद्धि को बुद्धि में बदल गई, आप किसी के सुनने को तैयार नहीं है। मंगल यहाँ से बैठ के दूसरे घर को देखता है, जो मुंह में आता है बोल देता है, सामने वाले को बुरा लगे चाहे भला लगे। अधिकतर ऐसे लोग कटु शब्दों का प्रयोग करते हैं, तो वो एक समस्या है। ऐसी स्थिति में लगन का मालिक बृहस्पति है, अगर वो भी पीड़ित हो जाए तो व्यक्ति का जीवन बहुत बेकार होता चला जाता है। उसके खुद के स्वभाव की वजह से वो जीवन में खराब होता चला जाता है, जीवन के सभी क्षेत्रों में। मंगल दोष तो यही है, आठवें घर में है। बस शास्त्र कहता है कि अगर यहाँ पर स्वराशि या उच्च का मंगल बैठा हो तो मंगल दोष भंग होता है, लेकिन उस पर भी नियम है। अगर वो शुभ ग्रहों के साथ या दृष्ट है, शुभ ग्रह कौन है? शुक्र, गुरु, चंद्रमा और बुध, उनके साथ है तो तो वो मंगल दोष भंग है। लेकिन उसके साथ अशुभ ग्रह है, शनि है, राहु केतु है, सूर्य है, तो भैया फिर इस मंगल दोष को आप ये न मानो कि वो भंग हो गया, फिर तो वो और दुगना प्रबल हो गया।
अब मंगल यहाँ उच्च का हो जाए तो क्या करेगा? पहली बात, मंगल यहाँ विपरीत राजयोग में, और इस विपरीत राजयोग को मैं अच्छा मानता हूँ। छठे घर का मालिक अष्टम में है, व्यक्ति विषम परिस्थितियों में लड़के जीतने में सक्षम है। अष्टम भाव में मंगल उच्च का है, इलेवेंथ हाउस को देखता है, इसको कहते हैं सडन गेन। जिन लोगों का पैसा अटक अटक गया, पैसा फंस गया, कोई पैसा नहीं दे रहा है, तो वहां से क्या होता है, पैसे को निकाल के लाता है ऐसा प्लेनेट। मंगल एकादश भाव को देखता है, सडन गेन, जिसकी उम्मीद नहीं थी ऐसा गेन मिलता है, अचानक से बड़ा लाभ मिलता है, अचानक से नौकरी में तरक्की, प्रमोशन मिलता है, कोर्ट कचहरी झगड़े झंझटों में विजय मिलती है, प्रतियोगिताओं में विजय मिलती है। लेकिन नियम और शर्त मेरी अभी भी वही है कि भाई ऐसा प्लेनेट अस्त नहीं होना चाहिए। अगर वो अस्त होता है तो फिर ना तो उसको विपरीत राजयोग के इतने अच्छे फल मिलेंगे, ना ही उस ग्रह का उतना बल मिलेगा। तो ये चीज़ देखनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हाँ, अगर ये स्वस्थ है, अच्छी अवस्थाओं में, फॉर एग्जाम्पल देखिए, या शनि की राशि में उच्च का है। अब शनि ग्रह अगर मान लो यहाँ कहीं भी केंद्र त्रिकोण में बैठ जाए तो क्या होगा, मंगल की दशा में राइज करोगे आप। आप कहोगे मिथुन लगन के लिए मंगल खराब होता है, लेकिन आप मंगल की दशा में राइज कर जाओगे। तो वो चीज़ भी चेक करनी है। अब मंगल की तीन दृष्टियां हैं। स्वाभाविक रूप पे कहा जाता है कि जिसका मंगल आठवें घर में हो दूसरे घर को देखता है। भाई अपनी भाषण शैली को आप नरम रखें, कोशिश करें कम बोलें, जितना बोलें वो हो के भी मतलब की जगह पे बोल के, बाकी फालतू बोलने की जरूरत नहीं है। अब इस मंगल की दृष्टि यहाँ से यहाँ पर है, यहाँ पे गलत हो गया, यहाँ से यहाँ है। इलेवेंथ हाउस, व्यक्ति का जो ध्यान है, ये चौथी दृष्टि है, सुख की दृष्टि कहलाती है। व्यक्ति का फोकस है कैसे मैं ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाऊं, उसके मन में पैसा कमाने की योजनाएं आती रहती है, उसके मन में लगातार चलता रहता है कैसे पैसा कमाऊं, कैसे पैसा आ जाए और पैसा कैसे आ जाए, कैसे पैसे कमाने की योजना बनाए, कैसे झटके का पैसा लाए, यानी पैसे से संबंधित सुख को प्राप्त करने के लिए नई नई योजनाओं का जीवन में आना मंगल की स्थिति से दिखाई देता है। और व्यक्ति मंगल की दृष्टि के कारण किसी न किसी प्रकार से गेन कर ही लेता है, लाभ ले ही लेता है। मंगल की दृष्टि तीसरे भाव पर है। सामान्य तौर पर देखा जाता है अगर मंगल आठ छठे आठवें बारहवें भाव में हो, पीड़ित हो, तो ऐसे लोगों को छोटे भाई बहन का सुख नहीं मिलता। और यदि छोटा भाई बहन हो जाए तो उसके साथ संबंध ठीक नहीं रहते। बहुत बार बहुत पीड़ित होने के कारण अपने से छोटे भाई बहन की जल्दी से मृत्यु हो जाना, या उनको किसी प्रकार का बहुत भारी कष्ट रहना, या उनका जीवन ही पूरा संघर्ष में बीतना भी ऐसी स्थितियों में ही देखा जाता है। अष्टम से बैठकर मंगल तीसरे घर को देखता है। मैंने अभी भी कहा था कि भैया जर्नीज में सावधान रहें, जब भी यात्राएं करें सावधान रहें, रिस्क ना लें।
अपने से छोटे भाई बहनों के साथ मिलकर कोई काम या व्यापार ना करें, नहीं तो वो आपको चीट ही करेगा, आपको काम में लगा देगा, अपनी तरफ से कुछ मेहनत नहीं करेगा। ऐसे लोगों को देखा जाए तो अपने से छोटे भाई या अपने छोटे लोगों को ज़्यादा उनके संबंध जो है वो बहुत बढ़िया नहीं रहते। उनके मन में हमेशा यही रहता कि लालच वाली भाव, आप उनको अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं और वो इस चक्कर में है कि बस मेरा कैसे ही काम निकले और मैं यहाँ से चला जाऊँ। तो ये सभी स्थितियों में मैंने आपको यहाँ मंगल के फल बताने की आज कोशिश की है कि भैया आठवां घर क्या है, अष्टम में मंगल क्या करेगा, सभी स्थितियों में क्या करेगा और आपको क्या दे सकता है। तो ये था अष्टम भाव में मंगल के सभी प्रकार की स्थितियों के फल। जय श्री राम।